ऐसी बीमारी जिससे एक आम इंसान बन सकता है सुपर हीरो। इस आम सी दिखने वाली साइकिल की कीमत जानकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। और डिस्क ब्रेक में ये होल्स आखिर क्यों होते हैं, अगर आप इन बातों के बारे में नहीं जानते तो जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। नंबर 7, दोस्तों जरा इस साइकिल को देखिए और ये बताइए कि इसकी क्या कीमत हो सकती है। थोड़ा वीडियो को पॉज करके सोचिए और बताइए। सोच लिया तो अब मैं बताता हूँ। इस साइकिल की कीमत है 28,400 रुपए, नहीं बल्कि डॉलर। जी हां, सही सुना आपने, 28,400 डॉलर यानी कि कुल 21,40,000 रुपए। अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें खास क्या है, तो आपको बता दूं कि इसकी सीट के नीचे एक जीपीएस लगा हुआ है जो पल पल इसकी लोकेशन देता रहता है। दूसरा ये कि इस साइकिल को जाने माने कंपनी लुइस यूटन ने हाल ही में लॉन्च किया है। वैसे इसके कपड़े ही लाखों में आते हैं, ये तो फिर भी साइकिल है। आप अपनी राय कमेंट्स में जरूर बताइएगा। नंबर 6, क्या आपने कभी ये सोचा है कि डिस्क ब्रेक में ये होल्स होते क्यों हैं, जबकि बिना होल किए इसे ज्यादा मजबूत बनाया जा सकता है? दोस्तों अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि इन होल्स को बाइक की अच्छी डिजाइन के लिए बनाया जाता है तो आप गलत हैं। इसके दो कारण हैं। पहला ये कि आप जानते हैं कि ब्रेक को बार बार लगाने से ये ब्लेड्स बहुत गर्म हो जाते हैं, लेकिन इन होल्स की वजह से वो बहुत जल्द ही ठंडी भी हो जाती है। और दूसरा कारण ये कि अगर ब्लेड्स पर पानी चढ़ जाए तो ब्रेक पैड और डिस्क के बीच का फ्रिक्शन कम हो जाएगा और ब्रेक सही से नहीं लग पाएगा। पर इन होल्स की वजह से इन दोनों की अच्छी ग्रिप बन पाती है और आसानी से ब्रेक लग जाता है। नंबर 5, दोस्तों सिर्फ फिल्मों में ही नहीं बल्कि सच में ऐसी कुछ बीमारियां होती हैं जिसके हो जाने से इंसानों के अंदर सुपर पावर्स आ जाती हैं, जिसमें से पहली है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें आपका मसल इतना बढ़ जाएगा कि आपके नॉर्मल इंसान से 6 गुना ज्यादा शक्ति आ जाएगी। साथ में फैट लेवल भी जीरो रहेगा, जिससे कि आप एक तगड़े बॉडी बिल्डर नजर आने लगेंगे। इसकी एक खास बात यह है कि इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं, पर अगर साइड इफेक्ट ना हो तो फिर ये बीमारी कैसी? दूसरी एक और बीमारी ये है एनाल्जेसिया। दोस्तों इस बीमारी में इंसान को किसी भी तरीके की चोट का दर्द तो छोड़िए, आभास तक नहीं होता, फिर चाहे उसे कोई चाकू ही क्यों न मार दे। ये बीमारी लोगों के जीन्स में ही होती है, मतलब ऐसे लोग इस बीमारी के साथ ही पैदा होते हैं। पर इसका एक डिसएडवांटेज भी है, वो ये कि हमें किसी भी दर्द का आभास तक नहीं होगा। इससे हम सही वक्त पे इलाज नहीं ले सकेंगे और ये उस इंसान के मौत की वजह भी बन सकती है। नंबर 4, दोस्तों वैसे तो हमें खाना गर्म ही खाने में मजा आता है, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि खाना हमें गर्म ही क्यों अच्छा लगता है, ठंडा क्यों नहीं? दरअसल दोस्तों हमारी जुबान पर जो मौजूद टेस्ट बड होते हैं उसमें TRPM5 जो है वो खाने के तापमान को भांपता है और हमारे दिमाग पर सिग्नल भेजता है, जिससे कि हमें टेस्ट मालूम होता है। दोस्तों जब खाना गर्म होता है तब सिग्नल हमारे दिमाग तक बहुत तेजी से पहुंचता है और जब ठंडा होता है तो बहुत ही धीरे धीरे। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आइसक्रीम। दोस्तों आपने गौर किया होगा कि आइसक्रीम अगर बर्फ में जमी हुई होती है तो उसका टेस्ट नहीं आता, लेकिन जब वो हमारे जुबान पर पिघलने लगती है तब उसका टेस्ट आने लगता है। इसीलिए दोस्तों गर्म खाने का टेस्ट ठंडे खाने के बदौलत ज्यादा अच्छा लगता है। नंबर 3, दोस्तों इस तस्वीर को देखकर आपको यही लग रहा होगा कि या तो ये बिल्डिंग रोड पर बनी है या फिर ये कोई 5 स्टोरी बस है। पर दोस्तों दोनों ही गलत है। दरअसल ये सिर्फ एक बस है और इसके पीछे एक बिल्डिंग जो बिल्कुल उस बस की तरह है। अगर आपको पहली बार देखने पर ये कोई रोड पर बिल्डिंग या 5 स्टोरी बस दिखी हो तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं, बल्कि पहली बार देखने पर सबको ऐसा ही लगेगा, क्योंकि इस फोटो को क्लिक करने का टाइम ही इतना परफेक्ट था कि इसे कोई भी चकमा खा जाएगा। इस फोटो को इतना परफेक्टली क्लिक करने के बाद बंदे के लिए वीडियो पे एक लाइक तो बनता है। नंबर 2, दोस्तों शायद ही आपने सोचा होगा कि गैस सिलेंडर लाल रंग के ही क्यों होते हैं, तो आज आपको बता दूं कि वो इसलिए कि लाल रंग की वेवलेंथ बहुत ज्यादा होती है, जिससे कि हम लाल रंग की चीजों की तरफ दूर से ही आकर्षित हो जाते हैं। अब चाहे वो लाल रंग के जोड़े में कोई लड़की हो या फिर खतरे के नाम पर गैस सिलेंडर, इसीलिए आपने देखा होगा कि डेंजर भी हर जगह लाल रंग से ही लिखा रहता है, ताकि सावधानी से काम को अंजाम दिया जाए। नंबर 1, दोस्तों हेलीकॉप्टर तो आप सभी लोगों ने देखा होगा, पर क्या कभी आपने सोचा है कि कुछ हेलीकॉप्टर में टायर्स और कुछ में सेकंड्स क्यों लगे होते हैं? इसके दो कारण हैं। पहला ये कि ज्यादातर स्किड्स उन हेलीकॉप्टर में लगे होते हैं जो छोटे होते हैं, क्योंकि टायर्स की तुलना में स्किड्स का वेट कम होता है, जिससे छोटे हेलीकॉप्टर्स को टेक ऑफ में आसानी होती है। लेकिन उसी जगह बड़े हेलीकॉप्टर का वेट ज्यादा होने की वजह से उन्हें स्किड्स पे लैंड नहीं कराया जा सकता, उसमें बहुत रिस्क होता है, कहीं स्किड्स अगर लोड न उठा पाए तो कुछ भी हो सकता है, इसीलिए वहां टायर्स का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा ये कि छोटे हेलीकॉप्टर्स का वेट कम होने की वजह से वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कम पावर में भी टेक ऑफ कर सकता है, लेकिन अगर बड़े हेलीकॉप्टर को उसकी स्टार्टिंग पॉइंट से टेक ऑफ करना होता है तो उसके लिए बहुत ज्यादा पावर की जरूरत होती है। इसीलिए बड़े हेलीकॉप्टर्स के नीचे पहिए होते हैं ताकि वो थोड़ा रन अप लेकर कम पावर में टेक ऑफ कर सके। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें।